दोस्तों आज का वीडियो होने वाला है बहुत ही खास क्योंकि आज की वीडियो मैं compare करूंगा Samsung के TU8570 को Sony के X8000H series के साथ देखते हैं दोनों TV के comparison को और आपको समझ में आजाए कौन सी TV लेनी चाहिए, किस में plus point है, किस में minus point है सब कुछ cover होने वाला इसी वीडियो में और वीडियो के end में आप समझ पाओगे कौन सी TV आपके लिए perfect होगी तो सब कुछ होने आला धमाके दार इस वीडियो में तो शुरुवात करते हैं वीडियो के लेकिन उसके पहले अगर हमारे चैनल में पहले बार विलिट के है तो सब्सक्राइब का बटन दबा दीजिए इसी के सासी राथ बेल आइकन जरूर दबा ये सारे वीडियो अपडेट्स के लिए तो नमस्कार दोस्तो मेरा नाम है राकेश आप देख रहे happy guides let's get started तो दूस्तों comparison को शुरू करते हैं और एक तरफ रखता हूं मैं Samsung की TU 8570 TV को और दूसरी तरफ रखते है Sony के X8000S TV को अब यहाँ पर comparison करने के पहले मैं आपको पहले बता दो कि यहाँ पर यह दोनुए TV 4K resolution के साथ आती है और Ultra HD TV है और यहाँ पर बात करें इसके display के बारे में तो शुरूआत करते हैं Samsung की TU 8570 से तो यह जो TV है इसमें आपको VA panel देखने मिल जाएगा बात करें यहाँ पर picture engine के बारे में यहाँ पर Samsung यूज़ करता है crystal processor 4K का picture engine इसी के साथ ही राद बात करें यहाँ पर इस TV में देखने मिल जाएगा इसी के साथ ही साथ इस TV में आपको dual LED देखने मिल जाएगी जहाँ पर आपको बाकी ब्रैंड single LED बैक लाइटिंग देखने मिल जाएगी जो कि बहुत अच्छी बात होगी और एक major highlight होगा इस TV का इसी के साथ ही साथ बात करें यहाँ पर अगर आप gaming क इस TV में आपको Auto Motion Plus का support देखने मिल जाएगा जो कि बहुत अच्छी बात होगी गेमिंग में आपको बहुत अच्छा experience देने वाली है यह TV और रहा तक सवाल है HDR capabilities के बारे में तो इस TV में आपको HDR, HDR10, HLD सभी चीजों का support देखने मिल जाएगा इस TV में इसी के साथ ही साथ PQI Value के बारे में जिसको बुलते है Picture Quality Index तो यह basically Samsung के दिया गया यह measurement है जिसके थूरू हमको पता चलता है कि TV की Picture Quality कैसी है तो इस TV में आपको 2800 का Picture Quality Index देखने मिलता है मतलब बहुत ही अच्छा PQI दिया गया है अभी तक बाकी सब TV में इतना अच्छा value Samsung ने नहीं दिया था पैनल के बारे में Sony की TV आती है IPS पैनल के साथ IPS पैनल का मतलब है कि भाई बहुत अच्छे आपको way angles दिखने मिल रहेंगा अगर side side में आप बैठे हो तो आपको way angles बहुत ही अच्छे मिलेंगे जरा भी आपको color loss या फूर भी कुछ भी picture quality में compromise नहीं करना पड़े का यह खास बहुत है जाएगा इस टीवी में इसी के साथी जादा बात करें यहाँ पर इसके clarity इनांथर के बारे में तो Sony हमेंसा यूज करता है motion X reality pro clarity इनसान जिसके तुरू picture quality को जो clarity बहुत ही जादा अच्छी हो जाती है अब यहाँ पर बात करें Sony के display के बारे में तो Sony हमेंसा gaming में भी बहुत जादा help करने वाली बहुत जादा अच्छा experience होने और क्योंकि इस टीवी में आपको motion XR200 का support दिया गया है जिसके तुरू आपका gaming का experience बहुत ही बहुत ही बहुत ही शांदार experience होगा इस टीवी में और इसी के साथ ही जो native refresh है 50 Hz का दिया गया है इसी के साथ variant में आपको direct LED देखने मिलने ला तो यह मैं कौन-कौन से variant में क्या मिलने ला मैं आपको इसी वीडियो में आगे बताता हूं और यहां पर बात करें एक खास feature के बारे में तो यहां पर Sony की स्टीवी में frame dimming का feature देखने मिल लेगा frame dimming का feature एक ऐसा feature है जिसके तुरू आपको दोनों ही TV में आपको 20W को sound output देखने मिल जाएगा लेकिन जो sound technology वो अलग-अलग है तो आपको Samsung की TV में जो देखने मिलेगा Dolby Digital Plus technology देखने मिल जाएगी दोर बात करें Sony की TV के बारे में तो Sony की TV में भी आपको Dolby Audio और Dolby Atmos का support दो देखने मिल जाएगा इसी के साथ ही साथ D Android का operating system देखने मिल जाएगा जहां पे आपको Tizen के operating system में आपको देखने मिलता है Samsung store Android TV में आपको देखने मिलेगा Google का Play Store अगर operating system को मैं compare करो तो यहां पे एक minus point निगल का आता है Samsung के TV में कि जहां पे आप जो apps होते है side load नहीं कर सकते है side load का मतब है कोई भी APK file लाओ USB में ल operating system के बारे में बाकी आप बताइए कि आपका क्या मानना है इसी के साथ आप यहां पर बढ़ते है अगले point पे तो यहां पर मेरा अगला point है connectivity के बारे में तो जहां पर आपको Samsung दे रहा है 3 HDMI port और 2 USB port दूसरी तरफ बात करें यहां पर Sony की TV में Sony की TV में आपको 4 HDMI port और 2 USB port दि Sony आपको provide करता है ARC port, ARC का मतलब होता है enhanced audio written channel और Sony की TV में आपको सिर्फ ARC port दिखने मिलता है जिसको बोलते audio written channel तो यहां पर अगर दोनों ports को मैं compare करो तो यहां पर जो Samsung की TV का port है एक port बहुत ही ज्यादा अच्छा है जो बहुत ही अच्छे audio produce करता है तो अब बात करें TV के design के बारे में तो सच बोल रहा हूँ दो की दोनों की TV की जो design है बहुत ही जबर्दस है बीजल लेस डिजाइन बोलोगा मतलब screen to body ratio है बहुत ही जबर्दस है और बीजल आपको देखने भी नहीं मिलेगा इतना thin bezel दिया का है दो की दोनों TV में लेकिन जो design को लेके difference है वो है उनके tabletop stand का जहां पर आपको samsung दे रहा है ए शेप का tabletop stand दूसरी दर आपको sony दे रहा है ऐसा बोलते है na camel का जो होता है पेट क्या बोलते इसको बैक वैसा वाला आपको देखने मिलेगा तो यह difference है सिर्फ tabletop stand को लेकिन अगर दोनों को अगर wall mount कर दो आपको पैचानना बहुत ही मुश्किल हो जाता है कि कौन सी tv samsung की है कौन सी sony की है और दोस्तों आप बात करते स्मार्ट features के बारे में जो usually हमारे Indian customer है उनको ज्यादा ट्रैक करते हैं इन फैक आप शोरूम में भी जाओगे तो आपको यह सब ज्यादा फीचर मार्केट किये जाते हैं तो यहाँ पर वाई samsung की tv के बात करें तो samsung की डिवे आपको voice enable remote आ जाता है इसी के साथी जात गूगल असिस्टेंट amazon alexa bixp जैसे apple का सीरी है यहाँ पर इसी के साथ यहाँ पर एक और फीचर के बारे में बात करें जो samsung की tv में देखने मिलने लाए कि स्प्लेट स्क्रीन का स्प्लेट स्क्रीन एक ऐसा फीचर है जिसमें आप स्क्रीन का हिस्सा है उसमें दो पार्ट में डिवाइट कर दो एक तरफ लगा दो स्पेशल आप्स मतलब कोई एक सीरिस का नाम रहा हो दूतरी तरफ लगा दो कोई जमता रहा है या फिर नेट्लिक से कोई भी सीरिस तो यह पैरलर ही आप देख सकते हो मुझे नहीं लगता कितना रिलेवेंट है फिर सुनने भी आजीब लगता है लेकिन यहाँ पे कुछ ऐसा ही आपको samsung क की टीवी में देखने मिले आला तो यह मतलब खास फीचर या फिर बोल सकते हो कर्समर को अट्राइक करने के लिए सैमसंग दे रहा है और इसी के असाथ एक और स्मार्ट फीचर के बारें बात करें तो यहाँ पे आप कंटेंट शेरिंग करते हो मोबाईल का कंटेंट टीव पर देख लेते हो आसानी से लेकिन इस टीवी में मतलब सैमसंग की टीवी में आपको जब करना है और आपका स्क्रीन चेरिंग चालो हो जाएगा तो जो की बहुत अची बात होगी और यहाँ पर एक स्मार्ट फीचर लेगा है जो यहाँ पर भी कुस्टमर को अट्रैक करे इस तो बेसिकली मुझे लगता है मार्केटिंग गेमिंग है जितना भी बोलते हैं यह सब स्मार्ट फीचर दिये गया है आप दूसरी तरफ बात करें सोनी की टीवी में आपको गूगल असेशन का सपोर्ट दिया गया है वाइस अनुबल रिमोट आ जाता है इसी कैसा अमे में बिल्ट इन क्रोमकास्ट का सपोर्ट दिया गया है तो दोस्तों मेरे इस आप से यहां पर सैमसंग की टीवी में हमें जो एडवांस या फिर बोलते हैं स्मार्ट फीचर बहुत जादा देखने मिलते हैं अगर मैं इसको कंपेर करू सुनी की टीवी से इसी के साथ ही आपको सब देखने मिल जाएंगे तो यहां पर दो के दोनी टीवी आ बहुत ही अच्छा परफॉर्म करने वाली है और दोस्तों आप यहां पर बात करते हैं टीवी के वेरिंट सो उसके प्राइजिंग के बारे में जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है इस्पेशली टोटल छे मॉडल जिसमें आपको 43 आता है 49, 55, 65, 75 और 85 यह शे मॉडल आपको देखने मिल जाएंगे अब यहां पर बात करते हैं प्राइजिंग के बारे में तो कि दोनों टीवी की जो प्राइजिंग है वो आपको स्क्रीन पर देखने मिल जाएगे आप ध्यान से देखि जाए कि भाई Sony को जो टीवी है बहुती ज्यादा ओवर प्राइज है गो प्राइजिंग है मुझे बहुती ज्यादा मताब मुझे समझ म 75 eपड़िस यहां पर पिक्चर कॉलिटी यह ऐच्छी क्यों जैसे मैंने बता कि PECI जो वैल्यू थी वह भी बहुत जपर दस है तो मैं आपको strongly recommend करूँगा अगर आपका budget जितना pricing है उसके इसाब से बैट रहा है तो आप Samsung की TV ले सकते हो लेकिन बाई अगर आप Sony की फैन हो या फिर gaming का बहुत हाड़कोर gaming करना चाहते हो तो मैं आपको recommend करूँगा आप Sony की TV लेजिए तो ये मेरा conclusion था मुझे नीचे है इसी के साथी साथ अगर कोई point मुझसे miss हो गया रहेगा तो comment section में जरूर लिख सकते हो कोई भी सवाल कोई भी राय हो तो जरूर लिखना comment section में कोशिच करेंगे आपके सवालों का जवाब दिया जाए इसी के साथी साथ अगर वीडियो कोई भी ढंसे अगर अच् के लिए लेकर आते रहते हैं इंस्साग्राम पर भी जूर जाएंगे काफी कुछ अप्डेट्स वहाँ भी मिल जाएंगे so till then keep smiling and keep watching happy guide बाइबाइ